Hello my friends, दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपराधिक मानव वध करने का प्रयत्न के बारे में। आज की वीडियो हमारी काफ़ी अच्छी होने वाली है। इस वीडियो में हम बताएंगे कि अगर कोई व्यक्ति किसी का वध करता है, वध करने का प्रयत्न करता है तो उसको किस सेक्शन के तहत दंडित किया जाएगा। तो दोस्तों आपको पता होगा आईपीसी में यह सेक्शन 308 में था। 308 में आपराधिक मानववध करने का प्रयत्न को 308 में दंड कर देने का प्रावधान किया गया था। लेकिन जब अब नया कानून बदल गया है तो नए कानून में यह BNS 310 में हो गया है, सॉरी 110, BNS 110 के अंतर्गत बताया गया है कि आपराधिक मानववध करने का प्रयत्न। हम इसके बारे में डिटेल बताएंगे कि अब हमको सिर्फ और सिर्फ इस पर ध्यान देना है BNS 110 के बारे में। तो यहाँ पर हम नोट करेंगे BNS section 110 के बारे में पूरी डिटेल बात करेंगे। तो चलिए हम बात करेंगे BNS का सेक्शन 110 के बारे में। बहुत ही आसान भाषा में समझाने का प्रयास करेंगे कि अगर ऐसा कोई कार्य जिसके करने से किसी व्यक्ति की मृत्यु कारित हो जाए, जिसमें आपका आशय ना हो, आपका कोई आशय ना हो, आपने अचानक प्रकोपन में आकर के उस व्यक्ति के ऊपर हमला कर दिया और मृत्यु कारित हो जाती है, तो वह आपराधिक मानव वध कहलाता था। बात समझ में आई? जिसमें हमारा कोई आशय और इंटेंशन नहीं है और अचानक प्रकोपन में आकर हम उसकी हत्या कर देते हैं तो वह आपराधिक मानववध का दोषी होता था। लेकिन अगर इसी कार्य को आपराधिक मानववध के कार्य करने का अगर आपने प्रयत्न कर दिया, यानी उस व्यक्ति के ऊपर हमला कर दिया लेकिन वह बच जाता है, तब वह धारा 110 के तहत दोषी होगा। बात समझ में आई? धारा 110 क्या कहती है? आपराधिक मानववध करने का प्रयत्न को कहती है। इसको हम एक उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। <clears throat> मान लीजिए ए नामक व्यक्ति बी के ऊपर अचानक और प्रकोपन में आकर, पिस्तौल चला देता है, लेकिन बी क्या है, बी बच जाता है, तब वहां पर धारा 110 के तहत मुकदमा चलेगा। बात समझ में आ गई? आपराधिक मानववध करने का प्रयत्न। तो इसमें दंड देने का क्या प्रावधान किया गया है? इसमें दोस्तों 3 साल की सजा है, या फिर जुर्माना है, या फिर दोनों से दंडित किया जा सकता है। बात समझ में आई? 3 साल की सजा, जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। लेकिन अगर इसी कार्य को करने में उस व्यक्ति को चोट कारित हो जाती है, जैसे मान लीजिए उसने लाठी से मारा और सर फट गया और अंदर खोपड़ी में चोट हो गई, तब वही धारा 7 साल की सजा हो जाएगी। क्या हो जाएगी? 7 साल तक सजा हो जाएगी और साथ ही साथ जुर्माना भी होगा। बात समझ में आई? अगर चोट कारित कर देता है तो 7 साल, चोट नहीं कारित होगी तो 3 साल। यह दोस्तों संज्ञेय अपराध है, संज्ञेय अपराध है। यह आजमानती अपराध की श्रेणी में आते हैं। कैसे? आजमानती अपराध होते हैं और इनकी सुनवाई सेशन ट्रायल में होती है। बात समझ में आई? सेशन ट्रायल में होता है सुनवाई। तो आज की वीडियो छोटी है लेकिन बहुत ही लाभदायक है। आपको सिर्फ इतना जानने का है, अगर आपने आईपीसी पढ़ा 308 तो BNS 110 clear हो जाएगी। नहीं क्लियर हो गई तो इस वीडियो को देखने के 2 बार देखेंगे क्लियर हो जाएगी। लेकिन ये यही कहता है कि आपराधिक मानववध करने का अगर आपने प्रयत्न कर दिया तो धारा 110 के अंतर्गत दंड देने का प्रावधान है। सिर में अगर चोट लग गई, गहरी चोट है, सर फूट गया अंदर तक, तब वहाँ पर धारा 110 लगती है। तो चलिए आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिले किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।